मेंशन करना चाहूंगा जो थोड़ा off topic है वो यह है कि यार इस तरह की situation में इर्फान जुनेजों की दर गायब हो जाता है जिलनों का नहीं पता कई महीने पुरानी बात है मैंने एक लड़की है गेंस ट्वीट कर दी ही जो बाद में मैंने रियलाइज किया कि यार मुझे इस तरीके से नहीं लिखना चाहिए था खेर मैंने मामला खतम करने के लिए उसको personally reach out करने की कोशिश की जो पहले तो नहीं हो सकी लेकिन फिर मैंने एक दोस के थूरू उसको reach out किया उसको apology की उससे बात की और फिर मैंने video भी डाली उसके favor पे उसमें भी apology की और मैंने in return उससे कुछ नहीं मांगा कि भाई वो मेरे प्राइवेटली reach out करके पूछ लेना चाहिए था अगर तुम्हारी उससे बात चीत है कि हाँ भई क्या सीन है और अगर मैं कहीं पे घल्त हूं तो मुझे बता सकता था या अगर tweet करनी भी होती या बात करनी भी होती तो मुझे direct mention किये बगएर ये बंदा कर सकता है अब यह करने मेदान में आ गए तुम लोग यकीन करो मेरा जो बड़े से बड़ा दुश्मन रहा चुका है ना in the past वो भी मुझे private message करके समझा रहे जहां पर मैं गल्त हूं और privately भूच रहा कि क्या सीन है जबकि उसके पास बहुत अच्छा मोका था कि मेरी मार सकता हाची खासी और वो मेरा दुश्मन रहा चुका है in the past लेकिन उसने ऐसा क्यों नहीं किया क्योंकि basic ethics है जो चूतिया नहीं है न उसको पता है इसी तरह कश्मीर पे पाबंदी लगी तो भाई साहब ने बहाने बनाने शुरू कर दी कि एक कांटरवर्सी है तो चलो खेर वीडियो तो कई लो मूँ लगाता है अब तुम लोगो याद होगा भाई साहब की statement ही कि यार मैं इस तरह के topic पे इसलिए नहीं बात करता क्योंकि किसी का opinion नहीं होता तो इसलिए politics और religion वाले topics पे मैं बात नहीं करता जो ठीक है make sense लेकिन मुझे ये बताओ कि वो सारे criticism वर्दी tiktokers जिसको आज तक इस भाई साहब ने mention नहीं किया जो tiktoker एक आम लड़की जो उसकी fan है उसको live stream पे आके काली बोल रहे है उसका politics और religion से क्या तालूक है या वो जो motorway वाला incident हुआ था उसमें politics और religion का क्या तालूक है या उस पे तूने किसी का opinion कैसे change करना है तो हो ना कि कोई ऐसा चूतिया हो जो rapist को sport करता हो लेकिन नहीं भाई साहब उस बारे में बात इसलिए नहीं करेंगे क्योंकि उसके अंदर कोई youtuber ना cancel नहीं हो रहा उसमें किसी youtuber को ग्राने का मुका नहीं मिल रहा कि इसको अपने चैनल पे फिल्म करें की नहीं डाला उल्टा ये जरूर करता रहा है वो भी without proper consent camera गुसाइदा था मुपे हाँ privately हमारी बाची जरूर थी और एक contact जरूर था जहां इसकी controversy चल रही ही सारा पाकिस्तान इसकी बंड ले रहा कश्मीर वाले issue में subscriber lose कर रहा, dislikes आ रहे है तब मैंने इसको privately इसका जितना साथ दिया मुझे नहीं लगता किसी YouTuber ने दिया हूने है तो मैंने भी इससे same expect किया है लेकिन वही बात है basic ethics ही नहीं है इंटरनेट पे आके अपने आपको नवाब शरीफ दिखा देना है लेकिन tweet वीचे सब यूटीबर्स की बुराईया ब्रैंड एजनसी के पास जाकि भी सारे यूटीबर्स की बुराईया जिसका मेरे पास एक एक सबूत पर आवा है by the way बट मैं यहाँ पे सरफ अपना part clear करने आया हूँ जो इसने tweet किया हा मेरे गेंस इर्फान जो भाई साब ने अपनी reason दे दी कि कि वो associate क्यों नहीं करना चाते मेरे से तो ये थी मेरी reason जो कि है double standards और मुनाफकत अब हो गया हिसाब बराबर वापस बात करते हैं